कि अच्छी वाइप शा रही है बॉड्स की मुझी मुझी बीची मुट डाले लेगा जी है लो दोस्तों कुड़मानी स्वागत है हमारे तड़कते भरकते नवे ब्लॉग में दस्तों सोच हुआ चुके हैं अपने बगीचे के तरफ तो यह रहा भी लगा हुआ है लाशुन अधर आम इधर प्याज अभी लग गया अलू कोड़ने के बाद और अधर रहा पहाड पॉलीशिंग वज़े से था पहाड के लिए दिखनी रहा है यहां पर पॉलीशिंग ज्यादा है फिर धूमा वगर काफी है तो इसके से क्लिए नहीं है मौसमा साफ है दादी भी आ ग अधर तैमाटर हो गया हुआ है यह तो दोस्तों मोगा चुके बच्छों टीन लोग त्पीटीयम है अगया है अधर चल देखते है कितने माक्स आइसंगे अगि इसा प्रिपिटीयम सारी आप ट्रूशिक्स अने वर्नें तो यह रहा क्लास्रूम इंडोर के लिए तो चलते हैं गोलू के क्लास्रूम में तो यह रहा है तो यह रहा है यह रहा है कि प्लास्रूम बहुत बात ने करती है काफी अच्छा रहा परफॉर्मस अब का पेटियम में अब एक्जाम अच्छा कर ले बस परफॉर्मस अब अच्छा था बस पेपर अच्छा कर ले पंची अब सुनी ही ने कि में बूक रखने बार दूस्तों घर पहुच गए मिलते हैं आपसी पहले अपना देखो वेसी हितनम बदमास हो क्या परता है कुछ तो नहीं परता है माक्स में एक दो में लेकर आते है जो मैं बोली दूस्त मुस्त पर फोकस दो जैसे तुमको देखी थी और ऐसे देखना चाहती है एक सांध और थी फिफ्ट में रहेंगी सांध कि यह ज़िक्कर ने मुझे तो सेजी में बहुत अच्छी नगती है अच्छी सबार्ण दा बले तो सुरू सज हमारे पर सांध फिव आवर्स लेटर हलो दोस्तों तो हम लोग निकल चुके हैं भी पार्क और निकले हैं बाइक से, तो मेरे साथ है शीवम. तो अब हमगो बाइक से बिलोग करती हूं, हमगो निकलते हैं, पहुचेँगे से बाइक से ब्लoff करते हूं, पहुचेंगे अपने डेस्टीनेशन नियरहें कि पहुचने से आपक को देखाते हैं. तत्त बाइस से लिए जाते हैं जाने तो जाएंगे तो में हैं आपको दिखाते जाएंगे जाएंगे जाते हैं तो दोस्तो है फाले वह लोग पहुंच चुके हैं अपने डेस्टिनेशन पे अपने इको पार्क पहुंच चूके नहीं और यह रहां ECO PARK का इंट्री गेट तो कि अज़सेखर अज़ाद ECO PARK अब कि सूबिक देखते हैं कहां सेंट्री हम लोगों मिलती है तो दोस्तों लोग पहुंच चुके हैं अपने लेशनेशन पर चंद सेखर आजाद इको पार्क और हम है श्रीव में साथ में तो बाइक से ही आ गये थे जाद तू नहीं घर से मुस्कुल से दो निटर लगा और तीन क्लिमिटर पर ये डिस्टेंशन पर है अपने घर से और पूरे आपको आज पार्क दिखाता हूं अभी नयाने बन रहा है अभी अभी ये अंडर कंटक्शन है और पार्क काफी बड़े एरिया मी बन रहा है ये अब काफी अच्छा है तो ये रहा पार्क पहले ये पूरा कच्ड़ों से पटा हुआ था बट अब इसे मोडिफिकेशन किया जा रहा है पार्क बनाए जा रहा है तो इधर इस इस एरिया के लिए अच्छा रहेगा अब पॉल्यूशन इतना है कि पॉल्यूशन से ख़रा ह हो जाए इस ट्रेक्चर देख सकते हैं अब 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 ब्लॉग देखने बाद घर के बच्चे कहेंगे हम भी चलेंगे तो पहले मैं आया था गुमने काफी दिन्यूशन देखा था इस पार्क को बनते हुए बोला मैंने चलो भूं कहाते हैं तो आ गया हम लोग में अभी ज संसेट कर देखें संसेट कैसे हो रहा है हुआ जो काफी दूर तक है यह बहुत अच्छा भी आने वड़े टाइम पर बहुत अच्छा हो जाएगा यह बर जभी पूरा कम्प्लीट हो जाएगा बहुत ही प्यारा लगे अभी यह अपने एरिये में बड़ा गया है यह तो पिंधि लगला पेस्पटा व कि अहीं और प्र GitHub उजैनेавать कोणầ Mother नहीं घुड़ा है किते अची वाइप सा रही है बाड्सकी और अब दिर देरा अंधिरा भी होने वाला है तो दुस्तों आने का इसका में डूट है आप अनप्रास सक्टिने करतब जाते हैं तो में डूटते ही है जिसे देखते हैं गेट के बाहर में डूट है और यह पार का जाता है चंद सेख्र अजाधी को पार कि तो में रोट नहीं दिख जाएगा बंपिए गेट बंद है जब थका के सब्सक्राइब नहीं खुला जाएगा और यह और में डोट शीए तो भी नहीं कि आप जिए हैं जिर्फिस को सब्सक्राइब ये बूट बना हुआ है आप जब भी रहा है एक बार जुरू वीजिट करें काभी अच्छा पार्क है और इधर देखें पेंटिंग किया जा रहा है कि कित्य अच्छी आर्ट है तो यह भी आर्ट का सामके जा रहा है कि सारे वाल प्यार्ट लभ लभ गवा पंपड़ेट हो चुके अधि गेट बन देखा तो अम लोग काफे राउंड लेकर आना पड़ा तो इसलिए बाइक से से जिए फायदा हुग अम लोग को ने तो मलोग कार से तो बहुत दिक्त हुटा बाइक साने का यह फायदा तो हु जाएगा तो दोस्तों अभी अंकल ने बताया है कि 27 अक्टूबर 23 को यह इको पार्क ओपन हो जाएगा गेट खुल जाएगा तो अंकल यह टिकट लगेगा कैसे होगा आप यह अब यह दे की सार नहीं बताया चेंग तो अब अब यह मालूम नहीं आपको तो अब यह अब अ अब यह से घला तो बल्ट है तो वहां से महां तक गेट बनेगा पुरा तो जैसा देख सकते हैं दूस्तों भी जो भाइक खड़ी है वहां भी रोड बनेगी में लोड कालोनी में इंड्वांट कर देगा वा लोड मोटे हैं गाड रोम बना है जो काम दश्चा जला आप प यहां का पॉलिशन जैसा देख सकते हैं भी बन तुरहा है यहीं पूरा आपको फोटम के लिए नहीं आ रहा है यह पूरा ब्लैक ब्लैक कोईले का डस्ट आ चुका है यहां के लिए माइनस पॉइंट रहेगा पार्क बहुत अच्छा बनाया है आने टाइम में बस पॉलिशन देखते हैं अंधर का ऐसा है पार्क कई पॉलिशन के वजए से पूरा कंदा परवगा कोई आता नहीं है पॉलिशन कोई दीख नहीं रहा है हम पता निहां कशे चलता है कि यह बहुत हुमा हुआ है अगर से आने तक में में तर्ट के क्लियोंटर देंसे कर चेंज हो गए है दूस्तुम है घर पे और गया रहा है चाय पीने अजमल नहीं यहां घर सुन में चाय आंग रही है इधर सोनम चाय पी रही है दोस्तों इनलों का चलने वाला शुरू हो गया एक्जाम अब कर रही हुआ है जी के परादी जी के परादी देखो संसर पेपर के त्यारी चलने लोगों की और फाइल नोट हो रहा है जाय मेरे रादी कैसे बता देगा मंकर मैं मतो आपने पर वी कुछ बोल ली थि कैसे बोल ली थि भी मोजी वेडियो में डाली यह जी पंची तुम एक कुछ्ण जाओ दो फाइफ केजी यालू है फाइफ केजी कोटन है तो वेट किसा जाता रहेगा कैसे बताओ बताओ विर्हाइब के वाटेसी सेने के जी झी और अलू का भी सेने के जी तो क्यों खॉर है जरना है एक कोशा है कि मुझा जबाद दो में एन्धेरा है तो सबसे पहले जलाोगं तो मेरे पासे कि जलाओ पासे मुंट्यी दिपक और लालतेन सबसे पले के जलाओ गए पैस बेटर के inquis कैसे तो मुम्बति नी में लाड़ाहphones पेले फिल्न जाएम के इस आपका आपके लूगे अRAY 20 माचीने ने रूम में तुम्हीं एक जवाब दो 5 kg तंट सबस्य भारी क्या होगा 2 जेंगे 2 योंगे 5 kg पारी क्या होगा कैसे के से ब्हुच्छा अलुग क्या ठाड सेल कर त्योंट सबस्य को अंधि टाट रहते हैं समक्रीस सूनों उट JUG केजी ऑलू हैं पाइड केजी काटन है तो सबसे ज्यादा वेट किसका होगा रूइब या बुट लेकिन बनावर नहीं बोला बोला पहले अलू बोला था हम बोले हां नहीं बनावर नहीं बोला नहीं बनाव मुझा घ्रबी बनाकूए है छिकनिष बीखन उर्ष जिए ऩर शिकर्ण हाँ आपनां हम तुल्हाल मुचाल आज पार आज वर्ल फाकर का ज dispang्छлом मुद्योर है vendor मैं तो सब देखे लगे हुए है लगे रहे रहे हैं है जिए और नेखानम को पाकर दोल बुए जाना जब भी थे वहां बाहर भी खाना जब गए था ना नहीं आरे इतना बड़ा पेट नहीं भाई तो दोस्तों ब्लॉगों करते हैं पेंड आयो आई हो आप लोगों को वीडियो अश्च लगी हो तो लाइक करें करें और चलू कैसे नोटंगी देखके रहें शेयर भी करें चलू नोटंगी देखना हो तो गईज मेरे चनल सब्सक्राइब करें